हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं हूं दीपक फ्रॉम LearnoHub, जहां पे आप सीख सकते हैं Maths, Chemistry, Physics और Biology के सारे कॉन्सेप्ट्स, वो भी एकदम फ्री में, ओनली एट LearnoHub.com। तो आज हम देखेंगे NCERT Solutions Class 12 के चैप्टर इंटीग्रल्स की, जहां हम exercise 7.2 के क्वेश्चन 31 से लेके 39 तक के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे डिटेल में। हमने पिछली वीडियोस में क्वेश्चन 1 से लेके 30 तक के सारे क्वेश्चंस को डिटेल में सॉल्व कर लिया है, ठीक है। I hope कि आपने वो वीडियोस देख ली होंगी और I also hope that कि आपने इस चैप्टर का One Shot Video भी देख लिया होगा, और अगर नहीं देखा है तो अभी जाइए और देख लीजिए, जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के सॉल्यूशन को स्टार्ट करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 31 क्या है देखते हैं। Integrate the function sine x divided by 1 plus cos x whole square. सबसे पहले क्या करेंगे हम, जी हाँ, इंटीग्रेशन लिख लेंगे ऐसे, sine x divided by 1 plus cos x whole square dx। dx क्यों? विथ रिस्पेक्ट टू x हमें उसका इंटीग्रेशन करना है। अब बड़ी टर्म कौन सी है, 1 प्लस cos x, ठीक है, उसका डेरिवेशन करूंगा तो 1 का 0, cos x का डेरिवेटिव माइनस साइन, तो इसको हम ले लेंगे t। तो let 1 plus cos x is equal to t, तो 1 का डेरिवेशन 0, cos x का माइनस साइन x, ठीक है, sine x dx is equal to d t. लेकिन यहां पे पॉजिटिव है तो हम इसे पॉजिटिव कर लेंगे, तो sine x d x is equal to minus d t. तो ये हमारा जो फंक्शन है वो कुछ इस तरह से बन जाएगा, sine x d x is minus d t, यहाँ पे हो गया माइनस डी टी, और 1 plus cos x is t, तो यहाँ पे हो गया टी स्क्वायर। तो इसे हम कुछ इस तरह भी लिख सकते हैं, माइनस बाहर आ जाएगा, टी स्क्वायर है तो उसे अगर हम ऊपर लेके जाएंगे तो t raise to minus two हो जाएगा डी टी, ठीक है, यहां तक हो गया, आ गया समझ में। देखिए नीचे टी स्क्वायर था, ऊपर लेके गया तो t raise to minus two हो गया। अब इसका इंटीग्रेशन तो हमें पता ही है, माइनस, ये माइनस का minus, t raise to minus two का integration, yes, t raise to minus one और माइनस वन नीचे भी आएगा, plus c, minus minus cancel out, t raise to minus one को हम वन अपॉन टी भी लिख सकते हैं, ठीक है, is equal to one by t की वैल्यू तो है one plus cos x, so answer is one by one plus cos x plus c. आ गया आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 32 क्या है देखते हैं। Integrate the function 1 by 1 plus cot x, ठीक है, उसको क्या करेंगे, इंटीग्रेशन लिख लेंगे सबसे पहले, 1 by 1 plus cot x d x, ठीक है, ये हो गया। बड़ी टर्म कौन सी है, 1 प्लस कॉट एक्स, उसको टी ले लूं, ध्यान से देखिएगा, 1 प्लस कॉट एक्स को अगर मैं टी ले रहा हूं तो पहले तो उसका डेरिवेशन करेंगे, 1 का 0, कॉट एक्स का डेरिवेशन क्या होगा, क्या यहां पे ऐसी टर्म मिलेगी मुझे जो कॉट एक्स के डेरिवेशन से मिल रही है? नहीं मिलेगी। तो हम क्या करेंगे, इसे साइन कॉस में कन्वर्ट करेंगे। किस में करेंगे, साइन कॉस में कन्वर्ट। तो इसका फंक्शन कुछ इस तरह से हो जाएगा, 1 प्लस कॉट एक्स मतलब क्या, cos x by sine x, ठीक है, dx। इंटीग्रेशन करेंगे फिर से, साइन एक्स यहां पे जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई, तो आपका आंसर हो जाएगा नीचे sine x plus cos x, और ये जो नीचे साइन एक्स था वो ऊपर चला जाएगा, so sine x divided by sine x plus cos x d x. आ गया समझ में? अब देखिए सारी जो हमारे फंक्शन है वो साइन कॉस में कन्वर्ट हो चुके हैं। अब देखिए, अब अगर इसे मैं टी लेता हूं, sine x plus cos x को टी ले अगर लेते हैं तो साइन एक्स का कॉस एक्स होगा डेरिवेशन, जो यहाँ पे है ही नहीं। कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स, तो साइन एक्स है लेकिन कॉस एक्स नहीं है हमारे पास, तो क्या करेंगे हम, हम ये करेंगे कि साइन एक्स के लिए कॉस एक्स चाहिए तो कॉस एक्स को हम ऐड करेंगे, और ऐड कर रहे हैं तो सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा। तो यहां पे मैं लिख सकता हूं इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स, यहां पे मैं लिख लेता हूं sine x plus cos x, समझिएगा इसे ध्यान से, ठीक है। तो साइन एक्स का डेरिवेटिव चाहिए कॉस एक्स, तो यहां पे मान लीजिए मैंने कॉस एक्स लिख लिया, ठीक है। अब लिखा तो मुझे माइनस भी तो करना पड़ेगा, यहां पे मैं माइनस कर लेता हूं, तो हो गया वापस वैसे का वैसा। तो यहां पे तो मेरा साइन एक्स था, ठीक है, साइन एक्स वैसा का वैसा, कॉस एक्स ऐड किया, सबट्रैक्ट कर लिया। सो साइन एक्स का derivative cos x, cos x का क्या चाहिए, माइनस साइन एक्स चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर मैं माइनस साइन एक्स करूंगा तो ये तो कैंसल आउट हो जाएगा। हम क्या करेंगे, प्लस साइन एक्स करेंगे, तो sine x plus sine x two sine x हो गया, ठीक है। लेकिन यहां पे तो एक ही साइन एक्स है, तो यहां पे टू साइन एक्स है, तो उसको कम करने के लिए हमने one by two sine x कर लिया, ठीक है। आया समझ में?
तो अब देखिए ये जो पूरी टर्म है sine x plus cos x, इसको यहां डिवाइड कर लेंगे और यहां डिवाइड कर लेंगे। देखिए एक टर्म यहां और एक टर्म यहां, तो आपका आंसर कुछ इस तरह से आएगा। अभी भी हम इंटीग्रेशन ही कर रहे हैं सब में, देखिए dx dx dx, यहां भी dx आएगा विथ रिस्पेक्ट टू, तो one by two integration sine x plus cos x divided by sine x plus cos x क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। इसका डिवीजन करेंगे, अब इसको इसके साथ डिवाइड कीजिए तो आंसर आएगा sine x minus cos x divided by sine x plus cos x, ठीक है, dx। यहां तक क्लियर हो गया। अब अलग अलग इंटीग्रेशन दे देते हैं दोनों को, तो यहां पे हो जाएगा one by two integration of d x, one into d x, d x हो जाएगा, प्लस वन बाई टू, इसको भी दे दीजिए, वन बाई टू सबका है, ठीक है, तो इसे भी देंगे तो one by two integration of sine x minus cos x divided by sine x plus cos x, ये डी एक्स, ठीक है। अब देखिए one by two d x का इंटीग्रेशन क्या होगा, यस एक्स हो जाएगा, प्लस वन बाई टू। अब देखिए ये हर बार इतनी बड़ी बड़ी टर्म लिखना इज वेरी हार्ड, तो हम क्या करेंगे, ये वन बाई टू और ये जो पूरी टर्म है इंटीग्रेशन ऑफ दिस, उसे हम आई ले लेते हैं, ठीक है। ये पूरा जो इंटीग्रेशन है, integration of sine x minus cos x divided by sine x plus cos x d x, हम उसे आई ले लेते हैं इंटीग्रेशन, और इसे ले लेते हैं इक्वेशन वन, ठीक है। तो अब हमें ये फाइंड करने के लिए, ये जो आंसर था उसका आंसर ये है, तो इसे फाइंड करने के लिए हमें आई की वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी। आई को मैं अलग से फाइंड कर लेता हूं। आई क्या है, ये रहा I, integration of sine x minus cos x divided by sine x plus cos x, ये हो गया हमारा dx, ठीक है। यहां तक आ गया समझ में। अब देखिए अगर मैं इसको t लेता हूं, अब अज्यूम करता हूं मैं सब्स्टिट्यूशन मेथड से, ठीक है, तो sin x का डेरिवेटिव cos आ गया, cos का डेरिवेटिव sin आ गया, आ गया समझ में। तो हम क्या करेंगे, let sin x plus cos x dx is equal to dx नहीं, sin x cos x is equal to क्या करेंगे, t ले लेंगे, तो इज इक्वल टू आएगा यहां पे, ठीक है, इज इक्वल टू t।
क्या करेंगे यहाँ पे हम, sine x plus cos x is equal to t ले लेंगे, ठीक है। अब करें डेरिवेशन, तो साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स, कॉस एक्स का minus sine x, dx is equal to d t हो गया। आ गया समझ में। अब देखिए यहां पे तो साइन एक्स पॉजिटिव है, कॉस एक्स माइनस है, तो माइनस कॉमन ले लेते हैं यहां से, तो यहां पे हो जाएगा आपका sine x minus cos x dx is equal to d t हो गया। लेकिन क्या है, sine x minus cos x है, यहाँ पे माइनस है तो माइनस वो साइड लिख लूंगा तो ये प्लस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा। आ गया इतना समझ में। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये देखिए क्या आ गया, sine x minus cos x d x is equal to minus d t. तो ये जो टर्म है हमारी, ठीक है, यहाँ पे इसको अब करेंगे तो ये जो आई था हमारा वो कुछ इस तरह से हो जाएगा, integration of sine x minus cos x d x is equal to minus d t, ये माइनस डी टी हो गया। और sine x plus cos x तो क्या है, ये रहा टी है, देखिए टी हो गया कि नहीं, तो यहां पे हो जाएगा टी, तो क्या होगा, ये माइनस बाहर आ जाएगा, integration of one by t d t. लेकिन वन बाई टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, yes log of mod t, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे minus log of mod t plus c. तो माइनस लॉग ऑफ टी क्या है, वेर is T, ये रहा sine x plus cos x. अब देखिए आंसर तो आ गया हमारा, लेकिन अभी भी अधूरा है। कैसे, ये इक्वेशन वन को फॉलो कीजिए, ये हमारा मेन आंसर था, तो इसमें जो ये आई वो आई की वैल्यू आई, ठीक है, ये हमारा आंसर नहीं आया, this is the value of I, तो ये आई की वैल्यू हम यहां रखेंगे इक्वेशन वन में, तो हमारा जो आंसर है वो कुछ इस तरह से हो जाएगा, वन बाई टू, यहां पे हम लिख सकते हैं from one, one by two x plus one by two, I की वैल्यू क्या है, yes minus log of mod sine x plus cos x mod close plus c. आ गया समझ में? ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। कभी कभी हम आई पर आके अटक जाते हैं कि नहीं, हमें नहीं अटकना, ये जो पूरा आंसर था हमारा equation one is our answer, तो आई की वैल्यू उसमें रखने के बाद जो आंसर आएगा वही हमारा मेन आंसर है। यहाँ पे माइनस आप बाहर लिख सकते हैं, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा one by two x minus one by two log of sine x plus cos x plus c.
ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 है हमारे पास, integrate the function 1 by 1 minus tan x. Very easy, सबसे पहले तो हमें यही करना है, इंटीग्रेशन रख लेना है 1 माइनस tan x d x. अब अगर इसको मैं टी लेता हूं तो डेरिवेशन करेंगे तो ऊपर तो कुछ है ही नहीं, क्या करेंगे, तो इसको हम सबसे पहले साइन कॉस में कन्वर्ट करेंगे, तो हमारा आंसर कुछ इस टाइप से होगा। ठीक है, 1 बाय 1 माइनस tan x को हम लिख सकते हैं sine x by cos x, ये डी एक्स हो गया, which is equal to integration of, ये कॉस यहां जाएगा तो आपका आंसर होगा cos x minus sine x, और ये कॉस नीचे था ऊपर चला जाएगा लास्ट में, सो कॉस एक्स हो गया, डी एक्स हो गया। आ गया समझ में। अब देखिए यहाँ पे क्या है, cos x minus sine x। अब अगर इसे मैं t लेता हूं तो cos x का डेरिवेशन करेंगे तो क्या आएगा, माइनस साइन x, है ही नहीं, है ही नहीं, लेकिन sin x का करेंगे तो cos x है। तो हमें क्या चाहिए यहाँ पे, cos x के लिए डेरिवेशन के लिए हमें माइनस साइन x चाहिए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे माइनस साइन x ऐड कर देंगे। ठीक है, तो cos x का cos x रख रहे हैं यहाँ पे, माइनस साइन x ऐड कर दिया। अब माइनस साइन x किया तो प्लस भी तो करना पड़ेगा, जिससे हमारी टर्म जो है एट द एंड कैंसिल हो जाएगी। तो वापस देखिए cos x आ गया, नीचे हम cos x लिख लेते हैं, cos x minus sine x। So cos x का डेरिवेटिव माइनस साइन x और plus sine x cancel, sine x का cos x। ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक टर्म कम लग रही है, यहाँ पे देखिए एक पैर बन रही cos x minus sine x इसके जैसी, तो यहाँ पे भी एक पैर चाहिए, तो यहाँ पे हम कर लेंगे cos x कर लेंगे प्लस cos x करेंगे। ठीक है, क्यों करेंगे प्लस cos x बताता हूं अभी। ये देखिए ये डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, अगर माइनस cos x करूंगा मैं, माइनस cos x करूंगा तो cos x भी चली जाएगी, तो वो हम नहीं चाहते, तो हमने क्या किया cos ऐड कर लिया, तो cos x plus cos x two cos x हो गया, लेकिन हमें तो एक ही cos चाहिए, तो 2 को 2 से डिवाइड कर लेंगे, तो यहाँ पे वन बाई टू कर लेंगे बाहर, तो हमारा two cos x by two सिर्फ cos x बचेगा। तो अब क्या करेंगे, ये पैर बना लीजिए यहाँ पे, ये पैर एक ये पैर, तो इसको डिवाइड करेंगे और इस पैर को डिवाइड करेंगे, यहाँ पे dx आ गया। ठीक है, तो अब देखिए इसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर कुछ इस तरह से आएगा, वन बाई टू इंटीग्रेशन ही, अब तक इंटीग्रेशन नहीं किया हमने, ये डिवाइड कीजिए cos x minus sine x divided by cos x minus sine x, answer आ गया 1 plus cos x plus sine x divided by divided by cos x minus sine x. ये dx तो रखना ही है, भूलना नहीं है, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए वन का इंटीग्रेशन पॉसिबल है, ये थोड़ी बड़ी टर्म है, इसको अलग से इंटीग्रेशन दे देते हैं। तो इंटीग्रेशन मैंने यहाँ पे अलग से दे दिया, ये dx यहाँ पे है तो dx यहाँ भी तो चाहिए। तो हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे वन बाय टू, वन का इंटीग्रेशन x, ठीक है, और यहाँ पे मैं लिख लेता हूं c1, क्यों c1 बताऊंगा अभी, कांस्टेंट तो चाहिए इंटीग्रेशन किया तो। अब ये वाली जो टर्म है उसे हम क्या करेंगे, बहुत बड़ी टर्म है, अगर हम यहीं पे इंटीग्रेशन करते गए तो ये भी लिखना पड़ेगा बहुत बार, तो हम इसे पूरी टर्म को हम आई ले लेते हैं, ठीक है। लेकिन एक गलती हमने की है, देखिए ये वन बाय टू पहले सबके लिए था, तो हमने इसे तो दिया इसे नहीं दिया, तो ये वन बाय टू यहां भी आएगा, ठीक है। तो वन बाय टू ये इंटीग्रेशन जो पूरी टर्म है हम उसे आई ले लेते हैं और इसे इक्वेशन वन ले लेते हैं। आ गया समझ में, ठीक है। अब देखिए ये जो हमें सिर्फ I find करना है इतना, तो हम यहाँ पे आई लिख लेंगे। What is I? Integration of cos x plus sin x divided by cos x minus sin x, ये dx हो गया, ठीक है। अब देखिए जो हमारा फंक्शन था मेन फंक्शन, उसका आंसर कौन सा है, ये है। अगर मैंने i की वैल्यू यहां पुट कर दी तो मुझे पूरे इंटीग्रेशन का आंसर मिल जाएगा। तो पहले i find कर लेंगे पूरा, तो वो आया, वो आंसर नहीं है, आंसर ये है। तो सबसे पहले i कैसे फाइंड करेंगे, ये देखिए cos x minus sin x को मैं t ले लेता हूं, cos x minus sin x is equal to t, करिए डेरिवेशन कीजिए, cos x का आएगा माइनस sin x और sin x का cos x आ जाएगा, which is यहाँ पे dx हो जाएगा, यहाँ पे dt हो जाएगा। अब देखिए तो पूरा पॉजिटिव है, इसको पूरा माइनस साइन बाहर निकाल लेंगे तो sin x plus cos x हो जाएगा, dx हो जाएगा, ठीक है। और ये माइनस बाहर निकल के वो साइड गया तो माइनस dt हो जाएगा। आ गया समझ में इतना? क्या किया, ये cos x को t, फिर डेरिवेशन तो ऊपर वाली टर्म आ गई, तो हमारी जो i है ये ये कुछ इस तरह से बन जाएगी, cos x plus sin x dx is equal to minus dt, minus dt नहीं, मैं माइनस बाहर लिख लेता हूं, और ये जो माइनस है cos x minus sin x t है तो t नीचे आ गया, ठीक है। तो लेकिन वन अपॉन टी है, वन अपॉन टी का इंटीग्रेशन तो हमें मालूम है क्या होता है, yes log of mod t, लेकिन माइनस भी बाहर है, लेकिन t की वैल्यू पहले तो log of mod t plus, देखिए इंटीग्रेशन किया, यहां मैंने c1 रखा था, यहां c2 रखा, ठीक है, आ गया समझ में, दो दो कांस्टेंट है, फिर लास्ट में हम c1 plus c2 को c बना देंगे एंडिंग आंसर में, तो ये हमारा i आ गया।
आ गया समझ में? अब इस आई को अगर मैं यहां रखूंगा तो पूरा आंसर आ जाएगा। चलिए इक्वेशन वन में रखते हैं आई को। अगर इक्वेशन वन में रखेंगे तो हम ऐसे लिख सकते हैं फ्रॉम वन, वन क्या है देखिए वन बाई टू एक्स, तो मैं एक्स बाई टू भी लिख सकता हूं, plus c one plus one by two, I की वैल्यू क्या है ये रही, minus log of mod t, mod, लेकिन टी तो क्या है यहां पे, ये रहा cos x minus sine x mod close, फिर क्या है mod t close plus c two आ गया। तो यहां पे मैं लिख सकता हूं फ्रॉम वन, हमारा जो इंटीग्रेशन का आंसर था वो हो गया x by two, c one plus c two c हो जाएगा, लास्ट में सी लिख लेते हैं, ठीक है, c one plus c two is two, तो यहां पे हो जाएगा minus one by two, minus बाहर आ गया तो log of mod cos x minus sine x mod close, तो दिस इज योर आंसर. ठीक है, हम कई बार आई लाके छोड़ देते हैं, आंसर आ गया, नहीं, equation one is your answer. क्यों? क्योंकि वहां से हमने पहले यहां से अज्यूम करके स्टार्ट करके ये आंसर लाए, ये आधा आंसर था, ये आधा आंसर है, तो इसको हम ऐड करेंगे यहाँ पे तो पूरा आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 34 देखिए क्या है, integrate the function square root of tan x divided by sine x into cos x. तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, यस इंटीग्रेशन tan x लिख लेंगे यहाँ पे, divided by sine x into cos x कर लेंगे, ठीक है, dx। अब देखिए किसको अगर मैं अज्यूम कर रहा हूं तो ऊपर या नीचे, या ऊपर अज्यूम कर रहा हूं तो नीचे डेरिवेशन आ रहा है क्या, साइन एक्स का कॉस एक्स पास में है तो नहीं है, कॉस एक्स का साइन एक्स नहीं है। अब तो क्या करेंगे हम, ये जो टेन है उसको लेंगे, लेकिन टेन का भी अगर मैं डेरिवेशन कर रहा हूं, अभी कर रहा हूं, तो क्या आएगा टेन का डेरिवेशन, यस टेन के लिए हमारे पास सेक स्क्वायर आएगा डेरिवेशन करूंगा तो। तो यहां पे कुछ पॉसिबल है कि सेक आ सके, ट्राई करते हैं सेक लाने की, बताते हैं कैसे। देखिए अगर यहां पे ये टेन एक्स है, ठीक है, और ये साइन एक्स है कॉस एक्स है, तो वन बाय कॉस क्या होता है, सेक होता है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, मुझे तो टेन का डेरिवेशन क्या चाहिए, सेक स्क्वायर चाहिए, मतलब यहां पे कॉस स्क्वायर होना चाहिए, तो कॉस से मल्टीप्लाई करूंगा, कॉस से डिवाइड करूंगा, तो sine x into cos x into cos x, यहां नीचे ही, यहां कॉस से मल्टीप्लाई किया, यहां कॉस से डिवाइड किया, ठीक है। तो ultimately sine x cos x आ गया। क्यों कर रहा हूं फिर से बताता हूं, टेन का मैं डेरिवेशन करूंगा तो मुझे चाहिए क्या आएगा answer, yes sec square answer आएगा, लेकिन है ही नहीं, तो मुझे सेक्स स्क्वायर बनाना है, तो कैसे बनाएंगे, कॉस से मल्टीप्लाई कॉस से डिवाइड। क्यों? क्योंकि कॉस स्क्वायर अगर ऊपर जाता है तो आंसर आता है सेक्स स्क्वायर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये हमारी टर्म जो है कुछ इस तरह से हो जाएगी, tan x divided by sine by cos तो क्या होता है, टेन हो जाता है, तो ये टेन एक्स हो जाएगा यहाँ पे, आ गया समझ में। और ये कॉस स्क्वायर एक्स बना, लेकिन कॉस स्क्वायर एक्स ऊपर गया तो dx, आ गया समझ में, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे हम क्या करेंगे, इंटीग्रेशन ऑफ यही टर्म है, ठीक है, यहां पे हम ले लेंगे tan x is equal to t ले लेते हैं, ठीक है। तो टेन एक्स का डेरिवेशन हो गया, ले यहां पे dt आ गया, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, देखिए टेन एक्स तो टी है, तो टेन एक्स तो टी, लेकिन रूट है तो उसको मैं वन बाय टू रख सकता हूं यहाँ पे, आ रहा है समझ में। देखिए ये टेन एक्स टी, तो यहाँ पे टी आ गया जिसकी पावर वन बाय टू है, नीचे भी टेन एक्स है तो यहाँ पे भी टी आ जाएगा, ठीक है। Sec square x d x ये रहा जिसकी वैल्यू क्या है, dt है, तो यहाँ पे dt हो जाएगा। तो ये तो बहुत ईजी है, अगर मैं इसका इंटीग्रेशन कर रहा हूं तो t raise to one by two divided by t क्या हो जाएगा, t raise to minus one होगा ऊपर, तो हमारा अल्टीमेट आंसर आएगा t raise to minus one by two d t, ठीक है। अब इसका हमें इंटीग्रेशन करना है, तो अगर इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो आंसर फिर से प्लस वन ऐड होगी पावर में, तो आंसर आपका आ जाएगा t raise to one by two और नीचे भी वन बाय टू आ जाएगा। आ गया समझ में। लेकिन c भी तो है, c क्या है, कांस्टेंट भी रखना पड़ेगा, तो ये c हो गया यहाँ पे, तो t raise to one by two, लेकिन t की वैल्यू क्या है, यस टेन एक्स, t की वैल्यू है टेन एक्स, लेकिन पावर वन बाय टू है तो उसको हम तो रूट भी लिख सकते हैं, और वन बाय टू का टू ऊपर आ गया तो two root tan x plus c, ठीक है। आ गया समझ में। फिर से समझा देता हूं क्या किया हमने। टेन एक्स का डेरिवेशन हमें पता है सेक होता है, तो सेक के लिए हमें कॉस चाहिए, तो कॉस मल्टीप्लाई किया, कॉस डिवाइड किया, क्यों? क्योंकि one by cos square x sec square होता है, साइन बाय कॉस टेन होता है, तो ये टी ले लिया, टी पुट कर लिया और इंटीग्रेशन कर लिया, ठीक है। ये सारी चीजें आपको प्रैक्टिस से आएंगी, आप हर बार फिर बड़ी टर्म लेके उसको टी ले लेंगे, वो हर बार मेथड काम में नहीं आएगी, बहुत जगह काम में आएगी, लेकिन कुछ कुछ जगह आपको सिंप्लीफाई भी करना पड़ेगा, ठीक है। Practice is the main thing. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या है question number 35, integrate the function. कुछ सोचे बिना direct integrate one plus log x whole square by x is d x, यहां पे डी एक्स। अब देखिए क्या कर सकते हैं हम, ये देखिए बड़ी टर्म, सोचिए वन प्लस लॉग एक्स को अगर मैं टी ले रहा हूं तो वन का जीरो, लॉग एक्स का क्या हो जाएगा one upon x, one upon x already है, तो this is the nice idea to take one plus log x as t, one plus log x is equal to t, ठीक है। वन का derivation zero, log x one by x d x is equal to d t. तो ये हमारा फंक्शन है वो कुछ इस तरह से बन जाएगा, one plus log x is t, उसकी पावर टू है तो टी स्क्वायर, लेकिन one by x d x, one by x d x d t, बहुत ईजी। टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होगा, टी स्क्वायर का t cube by three, t cube divided by three plus c, लेकिन टी की वैल्यू क्या है वन प्लस लॉग एक्स, तो आंसर आ गया वन प्लस लॉग एक्स की power three divided by three plus c. चार लाइन में आंसर आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिए, इंटीग्रेट दी फंक्शन। क्या लिखेंगे सबसे पहले इंटीग्रेशन, कौन सा है function, x plus one into x plus log x power two divided by x. देखिए बड़ी टर्म क्या है, x plus log x, derivation करेंगे तो x का वन आएगा, वन दिख रहा है कहीं, यहां पे दिख रहा है, लॉग x का one upon x, one upon x भी है, ठीक है। बाकी का इसको अभी रहने देते हैं, मोस्टली जो हमारा आंसर है वो आ रहा है, तो हम क्या करेंगे x plus log x is equal to t, यहां पे मैं लिख लेता हूं लेट, ठीक है, समझ में आ रहा है। X plus log x, x का डेरिवेशन वन, लॉग एक्स का one by x, d x is equal to d t. लेकिन ये थोड़ा अटपटा सा है। देखिए अगर मैं x को यहां मल्टीप्लाई करूं, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो x प्लस वन आ गया, देखिए x प्लस वन आ गया, तो यहां पे ऐसे हो जाएगा x plus one by x d x is equal to d t. X plus one by x, यहाँ डेरिवेशन के लिए, इंटीग्रेशन के लिए विथ रिस्पेक्ट टू x तो रखा ही नहीं, तो d x, x plus one by x d x d t हो गया, x प्लस लॉग एक्स तो टी है, तो ये हमारा फंक्शन कुछ इस तरह बन जाएगा x plus one by d x, तो यहाँ पे डी टी हो जाएगा, ये तीनों term, x plus log x is t, तो टी स्क्वायर हो गया, पावर टू है तो टी स्क्वायर डी टी, ये क्या हो गया t square d t. Integration करेंगे, टी स्क्वायर का integration very easy, t cube by three plus c, लेकिन टी की वैल्यू तो क्या है यहाँ पे, टी की वैल्यू है x प्लस लॉग एक्स, तो हो जाएगा x plus log x to the power three divided by three plus c. आ गया आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्या है क्वेश्चन नंबर 37, देखिए integrate the function x cube into sine of tan inverse x raise to four divided by one plus x raise to eight. क्या करेंगे, सबसे पहले तो इंटीग्रेशन ही रख लीजिए, x cube into sine of tan inverse x raise to four divided by one plus x raise to eight. ठीक है, ये एट है। अब देखिए यहां पे मैं किसको लूं, सबसे बड़ी टर्म तो ये इतनी बड़ी टर्म है, लेकिन यहां भी मल्टीप्लीकेशन है, आप ऐसे डिवीजन भी नहीं कर सकते। साइन है, साइन का हमें पता है derivation, tan inverse, tan inverse x का भी पता है, बताता हूं। यहां पे देखिए टेन इनवर्स एक्स का होता है, यहां पे tan inverse x raise to four है, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक्स का बता रहा हूं अभी। क्या होता है, yes one by one plus x square, ये होता है टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेशन। ठीक है, d by d x of tan inverse x क्या होता है, one by one plus x square है, one by one plus x square, x raise to eight है, वो तो यहां पे मैनेज हो जाएगा, देखिए पावर है, आ गया समझ में। तो मैं टेन इनवर्स एक्स को क्या लूंगा, टी लेंगे हम। ठीक है, तो करते हैं यहां पे हम let tan inverse x raise to four है, उसे टी ले लेते हैं। आ गया समझ में, ये फॉर्मूला का यूज कीजिए, वन बाय वन प्लस ये एक्स है उसका स्क्वायर करेंगे तो ये हमारा पूरा एक्स हो गया, ये वाला। ठीक है, तो ये एक्स उसका स्क्वायर करेंगे, one by one plus x square d x is equal to d t. ठीक है, तो क्या हो गया, one by one plus four to the power two, तो एक्स रेस टू एट हो गया। आ गया समझ में, x raise to x eight d x is equal to d t, ये तो हो गया यहां पे, वेरी इजी। लेकिन ये x है, पूरा x रेस टू फोर है, उसका भी डेरिवेशन करना पड़ेगा। X फोर है, x की पावर फोर क्या होगा, फोर एक्स क्यूब होगा, जो यहां पे होगा one by one plus x square, और यहां पे डेरिवेशन करना पड़ेगा फोर एक्स क्यूब। ठीक है, फोर एक्स क्यूब, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक्स क्यूब है तो यहाँ पे सिर्फ एक्स क्यूब लिखेंगे और फोर हम यहाँ पे लेके जाएंगे तो फोर यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, तो ये पूरी टर्म, एक ये, एक ये और डी एक्स, यहाँ पे डी एक्स, ये पूरा डी टी बाई फोर हो गया। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, हमारी जो ये टर्म है इसको हम यहाँ पे लिखते हैं integration of X cube by one plus x raise to x d x is equal to d t by four, d t by four तो वन बाय फोर मैं बाहर लिख लेता हूं, बच क्या गया sine of, sine of tan inverse x, तो sine of tan inverse x raise to four तो टी है, तो साइन टी आ गया समझ में, साइन टी हो गया। तो ये वन बाय फोर साइन का इंटीग्रेशन कॉस एक्स नहीं माइनस कॉस एक्स होता है, साइन का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स, तो साइन टी का minus cos t plus c, ठीक है। तो हो गया one by four minus one by four हो गया कॉस टी की वैल्यू ये रही tan inverse x raise to four plus c आ गया, ठीक है। फिर से समझा देता हूं क्या किया, ये tan inverse x raise to four को टी लिया, tan इनवर्स एक्स का फॉर्मूला पता है one upon one plus x square, लेकिन एक्स हमारा एक्स रेस टू फोर है तो उसकी power x square, x raise to four की टू पावर, तो एक्स रेस टू एट हो गया, लेकिन एक्स का भी तो डेरिवेटिव होगा, एक्स रेस टू फोर है तो फोर एक्स क्यूब हो गया उसका डेरिवेशन, लेकिन यहाँ पे एक्स क्यूब है, फोर नहीं चाहिए, फोर को वो साइड लेके गए, सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट कर ली, आ गया आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 38 देखते हैं क्या है। Integration of this function equals to, इन चारों में से क्या आंसर होगा, क्या है फंक्शन हमारा, लिखते हैं, देखिए integration of tan x raise to nine plus tan raise to x into log of tan base e d x divided by, क्या है डिवीजन में, x raise to ten plus tan raise to x. अब इसका हम क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे, कैसे बता दें, इसको मैं टी ले लूंगा, x raise to ten plus tan raise to x. अब क्यों इसी को टी लिया, ये तो इतनी बड़ी टर्म है, बड़ी टर्म को क्यों नहीं लिया, अभी बताता हूं। अगर मैं इसे लेता हूं तो इसका डेरिवेशन कीजिए, क्या आंसर आएगा, एक्स रेस टू एट, कुछ है ही नहीं यहाँ पे, ऑप्शंस में भी नहीं है, यहां भी नहीं है, तो हम ये टर्म है उसको लेंगे टी, तो डेरिवेशन करने पर ten into x raise to nine मिलेगा जो यहां भी है, ठीक है, plus tan raise to x, इसका डेरिवेशन कैसे करेंगे, हमें पावर में नंबर पता है लेकिन पावर में वेरिएबल का बताता हूं, ए रेस टू एक्स है अगर और उसका मैं d by d x means derivation करूंगा तो डेरिवेटिव आएगा a raise to x into log of a base e, तो a raise to x is tan raise to x, ठीक है, ए इज कांस्टेंट, तो ये फॉर्मूला है जो आपको यहाँ पे यूज करनी है, ठीक है। तो ए रेस टू एक्स आएगा means tan raise to x into log of tan base e d x is equal to d t.
पूरी टर्म आ गई, देखो ये पूरी की पूरी टर्म आ गई यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो है इंटीग्रेशन हम इस तरह लिख सकते हैं, this whole term is d t और नीचे क्या है टी, लेकिन वन बाई टी तो क्या होता है log of mod t plus c, ठीक है। तो लॉग वाला आंसर कहाँ है, एक ही आंसर है, यही आंसर होगा। कैसे, log of what is t, ten x raise to ten plus ten raise to x plus c. अब यहाँ पे मॉड नहीं है, लेकिन मॉड तो पॉजिटिव होता है, तो यही आंसर आएगा हमारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 39 देखते हैं क्या है, integration of dx divided by sine square x into cos square x equals, इन चारों में से क्या होगा देखते हैं, अभी सॉल्व करते हैं इसे। सबसे पहले तो जो हमारा इंटीग्रेशन है वो लिख लेते हैं। नीचे क्या है, sine square x into cos square x. अब ये dx को मैं यहां लिख लेता हूं, और यहाँ पे वन लिख सकते हैं हम, one into d x, d x एक ही बात है। अब देखिए ये sine square x cos square x है, साइन कॉस में ऑलरेडी है, लेकिन आंसर जो है हमारे सारे टेन कॉट में है, ठीक है, ये टेन में है, तो क्या हम इसे टेन में कन्वर्ट करें? नहीं, क्यों? क्योंकि कन्वर्ट करेंगे साइन कॉस को तो यहाँ पे मान लीजिए मैंने इसे कॉस स्क्वायर से डिवाइड किया और कॉस स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया तो टेन तो आ जाएगा, लेकिन कॉस की पावर फोर हो जाएगी, तो वो एक डिफिकल्ट वे है। हम क्या करेंगे, इस वन को हम लिख सकते हैं कुछ इस तरह, देखिए one is sine square x plus cos square x, one की जगह पे ये लिख सकते हैं, हाँ ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है, sine square x into cos square x d x, ठीक है। अब इस टर्म को डिवाइड कर दीजिए दोनों के साथ, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, integration of sine sine cut हो जाएगा, बचेगा one by cos square x plus cos cos cut हो जाएगा one by sine square x d x, ठीक है। अब देखिए दोनों प्लस में आ गई, डिवीजन मल्टीप्लीकेशन चला गया, वन बाय कॉस को हम क्या लिख सकते हैं, यस कॉसेक लिख सकते हैं, cosec square, sorry sine square x को हम लिख सकते हैं one by cosec square x, तो ये आगे कर लिया हमने, प्लस वन बाय कॉस को तो सेक स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं, डी एक्स हो गया यहाँ पे। अब कॉसेक स्क्वायर एक्स की फॉर्मूला क्या होती है इंटीग्रेशन की, यस पता है हमें, माइनस कॉट एक्स होता है, और सेक का इंटीग्रेशन, सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन इज टेन एक्स, plus c. ढूंढिए माइनस कॉट एक्स कहाँ है, सब यहाँ पे भी माइनस कॉट एक्स है, यहाँ पे भी है, लेकिन ये टू एक्स है, लेकिन हमारे पास तो माइनस है, तो tan x minus cot x plus c, ये रहा हमारा ऑप्शन। ठीक है, ये नहीं आएंगे, क्यों? प्लस साइन है, यहाँ पे तो मल्टीप्लाई है, ये तो आएंगे ही नहीं। ये रहा tan x minus cot x plus c, आ गया आंसर। तो आपको याद रखना है जब भी ऐसे साइन कॉस नीचे मल्टीप्लीकेशन में हो, दोनों साइन कॉस मल्टीप्लीकेशन में, ऊपर कुछ भी ना हो, तो वन की जगह आप ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का यूज करेंगे, डिवीजन करेंगे और आपका आंसर वेरी इजीली आ जाएगा। आई होप कि आज जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किए आपको समझ में आ गए होंगे। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप रिवीजन कीजिए, नोट्स बनाइए और प्रैक्टिस कीजिए। कहां से? From your favourite free learning platform LearnoHub से, जो फ्री है पर बेस्ट है।